जिस समय सारा देश अपनी नजरें लगाए बैठा है रिया चकरवर्ती की खबर से उनके गिरफता होने की खबर से ठीक इसी समय IVPS में बैठने वाले अभ्यर्ती एक अलग तरह की समस्या से जूज रहे हैं आज 8 सेटमबर है लेकिन ठीक एक दिन पहले 7 सेटमबर को एक नोटिफिकेशन आया था जिसे सब जगह प्रचारत किया गया मैंने भी अपने फेस्बुक पेश पर लगाया था जिसमें ये कहा गया कि उनकी 12 और 13 सेटमबर को होने वाली परिक्षाएं स्थगित कर दी गई है और नई डेट का अनाउंसमेंट शिग्र किया जाएगा और आज यानि 24 घंटे के भीतर उस आदेश को रद करते हुए ये कह दिया गया है कि 12 और 13 सेटमबर की परिक्षाएं अपने तय समय पर होंगी और अभ्यरतियों को उनके एडमिट कार्ड्स भी भेज दिये गए हैं उस वक्त लोगों ने अपनी जो दौरे थे या जो टूर की प्लानिंग थी जो आने जाने की विवस्था थी वो उसी साब से कर लेगी अब एक्जाम्स नहीं होने वाले हैं और आज अचानक अब ये सूचना आती है कि अपने तय समय पर होंगे और अभ्यरतियों को एडमि से अपलाई किया हो अलग-अलग राजियों में अलग-अलग वेकिंसी जाती हैं और जहां ज्यादा वेकिंसी जाती हैं दूसरे राजिय के लोग उस राजिय से अपलाई करते हैं ऐसे में इतने कम नोटिस पर ट्रेवल करना और बिलकुल एन मौके पर 24 घंटे के अंदर द करने वाला भी है क्योंकि travel arrangements बहुत मुश्किल हो जाते हैं मैं आपको बता मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूं जो इससे में notification आया है अभी थोड़ी दिर पहले it has now been decided to hold the online preliminary examinations under CRP RRB 9 for officer scale 1 on 12 September and 13 September as scheduled earlier as per IBPS notification dated 10th August 2020 the notice dated 7th September 2020 stands withdrawn सिर्फ जो कल भेजा है call letters for officer scale 1 have been made live candidates are advised to download the same from the authorized IPPS website www.ibps.in और इसमें भी लिगा है कि 99.26% candidates have been allotted the center of their choice the exam dates for online preliminary examination for the post of office assistance assistance are 19 September 20th September and 26th September candidates are requested to visit the authorized website of IBPS ये इतनी जल्दी जल्दी परिवर्तन करना कल notification आना की exam नहीं होगा आज notification आ रहा है exam होगा ये ऐसी इस्तिती क्यों इतना धीलेपन से काम ना हो तो बहतर होगा क्योंकि लाखों लोगों का भविश इस तरह की परिक्षाओं पर टिका होता है